हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप? लोगों के लिए लेके आए हैं फार्माकोलॉजी का क्वेश्चन STREPTOMYCIN. STREPTOMYCIN का पढ़ेंगे आज antibacterial activity, mechanism of action, absorption and excretion, adverse reaction, preparation and dose, इन सारे चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले तो चलिए आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हर लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लिखा है it is an aminoglycoside antibiotic obtained from Streptomyces griseus, यानी यह स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रेसियस से प्राप्त होने वाली एक एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक है। ठीक, it is the drug of choose for the treatment of tuberculosis, यानी यह टीबी के इलाज के लिए पसंदीदा क्या है, दवा है। ठीक, इसके बाद अगले पेज पर लिखा है STREPTOMYCIN का एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी, यानी बैक्टीरिया के प्रति कैसी प्रतिक्रिया दिखाती है। तो लिखा है streptomycin is mainly effective against gram negative organism, यानी STREPTOMYCIN मुख्य रूप से ग्राम निगेटिव जीवों के पर खिलाफ प्रभावी हो दिखाता, प्रभाव दिखाता है। ठीक, उसके बाद लिखा है it is the bacteriostatic in low concentration and bactericidal in high concentration. यहाँ बैक्टीरियोस्टेटिक का मतलब होता है जीवाणुरोधक, यानी जो जीवाणु के यानी बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन को रोक देता है, ग्रोथ होने नहीं देता, आगे इसकी जनरेशन बढ़ने नहीं देता। ठीक, और बैक्टीरियोसाइडल का मतलब होता है जीवाणुनाशक, यानी बैक्टीरिया को पूरा पूरा क्या करेगा, ये खत्म कर देगा, किल कर देगा। तो जब हाई कंसंट्रेशन होता है तो वो क्या करते हैं, बैक्टीरिया को जब हाई कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन में देंगे STREPTOMYCIN तो बैक्टीरिया को पूरी खत्म कर देगा, और लो कंसंट्रेशन में STREPTOMYCIN देंगे तो ये बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन को रोक के रखेगा, ताकि बैक्टीरिया को बढ़ने नहीं देगा। ठीक, आपको समझ में आ गया। इसके बाद अगले पेज पर लिखा है the sensitive organism are, यानी STREPTOMYCIN के प्रति कौन संवेदना दिखाता है और संवेदनशील होता है। ठीक, लिखा है M tuberculosis, E coli, P aeruginosa high sensitive, यानी इसके प्रति हाई सेंसिटिविटी होता है। ठीक, और उसके बाद लिखा Streptomycin ferrugineus, Streptomycin facialis, Streptomycin viridans, ये सब जो होता है मॉडरेट सेंसिटिविटी होता है, यानी इस मध्यम गति से क्या करता है, संवेदना दिखाता है ये सब, ये जितना भी बैक्टीरिया है। ठीक, इसके बाद अगले पेज पर है STREPTOMYCIN का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ये कैसे कार्य करता है इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक, तो इसमें लिखा है फर्स्ट में streptomycin combines with the bacterial ribosome, this prevent RNA ribosome combination, यानी STREPTOMYCIN जीवाणु राइबोसोम के साथ क्या करता है, जुड़ जाता है और यह आरएनए राइबोसोम संयोजन को रोक देता है।
आरएनए से क्या होता है, राइबोसोम जुड़ता है, जिससे क्या होता है, प्रोटीन फॉर्मेशन होता है। तो आरएनए से जब राइबोसोम को जुड़ने ही नहीं देगा, रोक देगा, तो क्या होगा, प्रोटीन फॉर्मेशन नहीं होगा और बैक्टीरिया क्या होगा, डेड हो जाएगा। ठीक, तो समझ में आ गया आपको। अब दूसरा है, दूसरा में लिखा है streptomycin induce bacterial ribosome to synthesis wrong amino acid and protein which are fatal to bacteria. यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन बैक्टीरिया के राइबोसोम को गलत एमिनो एसिड और प्रोटीन जो कि बैक्टीरिया के लिए घातक है को संश्लेषित करने के लिए प्रेरित करता है। जब ये प्रोटीन बन जाएगा तो इससे क्या होगा, बैक्टीरिया में एक गलत तरह का प्रोटीन बनेगा, जिससे बैक्टीरिया क्या होगा, डेड हो जाएगा। ठीक, तीसरा है in inhibition of enzyme like xanthine oxidase, यानी जेंथाइन ऑक्सीडेज जैसे एंजाइम को क्या करता है, ये निषेध कर दे, रोक देता है। ठीक, जैसे बैक्टीरिया ग्रोथ रोक जाता या बैक्टीरिया किल हो जाता है। ठीक, इसके बाद अगले पेज पर स्ट्रेप्टोमाइसिन का अब्जॉर्प्शन एंड एक्सक्रीशन लिखा है। तो फर्स्ट में लिखा है streptomycin is poorly absorb from the gut so it can be use as an intestinal antiseptic, यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन आंत से क्या होता है, पुअरली रूप से अब्जॉर्ब होता है, इसलिए इसका उपयोग आंत में एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है, जो आंत के बैक्टीरिया को यानी किल कर देता है। ठीक, अब्जॉर्ब नहीं होगा और बैक्टीरिया को क्या करेगा, आंत में जो बैक्टीरिया रहेगा उसको क्या हो जाएगा, किल कर दे। यदि अब्जॉर्ब होगा तो बैक्टीरिया को नहीं मार पाएगा। ठीक, इसके बाद दूसरा है it is well absorb on intramuscular injection, यानी यह इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन पर अच्छी तरह से अवशोषित नहीं हो पाता है। ठीक, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन देंगे उससे अच्छी तरह से क्या होगा, अवशोषित नहीं हो पाता है। ठीक, इसके बाद तीसरा है it is diffuse into all body fluid except CSF, but high concentration in CSF in achieved in presence of meningeal infection, यानी यह सीएसएफ को छोड़कर शरीर के सभी तरल पदार्थों में फैल जाता है, लेकिन सीएसएफ में उच्च सांद्रता मेनिंजियल सूजन की उपस्थिति में प्राप्त होता है। यानी मेनिंजियल सूजन यानी ब्रेन के जो इन्फेक्शन हो जाता है ब्रेन के अंदर, उसमें जो होता है ब्रेन के अंदर सीएसएफ होता है, तो सीएसएफ में क्या होता है, ये डिफ्यूज नहीं हो पाता, लेकिन हाई कंसंट्रेशन देने से सीएसएफ में डिफ्यूज हो जाता है, तो मेनिंजियल सूजन में इसकी उपस्थिति प्राप्त किया जाता है। ठीक, इसके बाद चौथा पॉइंट है it is the partially metabolized in the liver, यानी इसका आंशिक रूप से लीवर में क्या होता है, चयापचय होता है। ठीक, उसके बाद लिखा है elimination in the through kidney by the glomerular filtration. Kidney में नेफ्रॉन का एक भाग होता है ग्लोमेरुलर, जहाँ से क्या होता है, इसका क्या होता है, निस्यंदन होता है, यानी छान के इसको बाहर निकाल दिया जाता है यूरिन के द्वारा। ठीक, समझ में आ गया आपको।
इसके बाद अगले पेज पर स्ट्रेप्टोमाइसिन का एडवर्स रिएक्शन लिखा है, ठीक। एडवर्स रिएक्शन यानी प्रतिकूल प्रभाव, स्ट्रेप्टोमाइसिन लेने से क्या-क्या प्रतिकूल प्रभाव हो सकता है। तो पहला है nausea and vomiting with oral streptomycin, यानी मुख से स्ट्रेप्टोमाइसिन लेंगे तो क्या होगा, मितली और उल्टी आ सकता है, ठीक। उसके बाद है abscess and fever on intramuscular injection, यानी इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लेने पर क्या फोड़ा और बुखार आ सकता है, ठीक। दूसरा है intolerance in the form of skin rashes and blood dyscrasia, यानी त्वचा पर चकत्ते और रक्त विकृति के रूप में असहिष्णुता हो सकता है, ठीक। चकत्ता आ सकता और उसके साथ, अ, लाल लाल थोड़ा करके फोड़ा जैसा हो सकता है, ठीक। इसके बाद तीसरा है eight nerve damage in an important toxicity, it lead to loss of equilibrium and deafness, यानी आठवीं तंत्रिका क्षति एक महत्वपूर्ण विषाक्तता है, यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन का ज़्यादा सेवन करने से क्या हो सकता है, तंत्रिका क्षति हो सकता है, यानी डैमेज हो सकता है, जो ही महत्वपूर्ण है एट नर्व, क्रेनियल नर्व, ठीक। ये क्या करता है, कान से जुड़ा रहता है और ये संतुलन और सुनने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये क्या करता है, डैमेज हो जाएगा तो बहरा हो जाएगा आदमी और संतुलन की हानि हो जाएगी, संतुलन नहीं हो पाएगा सही से आदमी में, ठीक। इसके बाद चौथा है renal effect like albuminuria and cylindruria, यानी एल्ब्यूमिनुरिया और सिलिंड्रूरिया जैसे गुर्दे का प्रभाव इसमें देखा जा सकता है। इसके बाद पांचवा है curaremimetic effect on skeletal muscle, यानी कंकाली पेशी में क्यूरीमिमेटिक इफेक्ट देखा जा सकता है, ठीक। इसके बाद छठा एडवर्स रिएक्शन है super infection with candida lead to endocarditis, यानी कैंडिडा के साथ सुपर इन्फेक्शन जिससे एंडोकार्डिटिस होता है, ठीक। इसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन का लास्ट पॉइंट है प्रिपरेशन एंड डोजेज। तो फर्स्ट में लिखा है streptomycin sulphate tablet and syrup 0.5 to 2 gram daily in divided doses, यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट टैबलेट और सिरप खुराक में 0.5 से लेकर 2 ग्राम प्रतिदिन ले सकते हैं, ठीक। इसके बाद इसमें सेकंड पॉइंट है streptomycin injection 0.5 to 1 gram daily, यानी स्ट्रेप्टोमाइसिन इंजेक्शन 0.5 से लेकर 1 ग्राम प्रतिदिन ले सकते हैं, ठीक।
तो इस तरह से आपका यह चैप्टर ख़त्म हो चुका है, ठीक। ये सारे पॉइंट स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में थे जो आपको अच्छे तरह से बता चुके हैं। हम उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ चुका होगा। यदि समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक। और इसका पीडीएफ आपको इसी के बायो में मिल जाएगा, लिंक वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अभी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, bye bye, take care.